हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel academic excellence in school में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Class 9 सब्जेक्ट science का वर्कशीट नंबर 80। चैप्टर चल रहा है is matter around us pure का रिवीजन। सबसे पहले समझते हैं मिक्सचर किसे कहते हैं। Mixture is a combination of one और more types of substances और प्योर मैटर। मिक्सचर एक कॉम्बिनेशन होता है एक या एक से अधिक सब्सटेंसेस का, जिसमें प्योर मैटर भी हो सकता है। मिक्सचर का कोई निश्चित रेशो नहीं होता। जैसे अगर हम सॉल्ट सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्ट सॉल्यूशन में हम कभी सॉल्ट ज़्यादा कर सकते हैं या फिर पानी की ज़्यादा कर सकते हैं। सॉल्ट भी ज़्यादा हो सकता है, पानी भी ज़्यादा हो सकता है। इसका कोई निश्चित अनुपात नहीं होता, इसलिए लिखा है constituent substances of mixture combined is not fixed. Fixed अनुपात नहीं होता। ये components of mixture easily separate किए जा सकते हैं फिजिकल प्रोसेस लाइक इवेपोरेशन और फिल्ट्रेशन से। अगर हम इवेपोरेट करें इस सॉल्ट सॉल्यूशन को तो पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाएगा और सॉल्ट नीचे बच जाएगा। तो इसे हम आसानी से फिजिकली प्रोसेस से अलग-अलग कर सकते हैं। सॉल्यूशन दो तरह के होते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर और हेटेरोजीनियस मिक्सचर। ये होमोजीनियस और हेटेरोजीनियस मिक्सचर डिपेंड करता है किस तरह का पार्टिकल है, उनका क्या साइज है, उनका क्या टेक्सचर है। होमोजीनियस मिक्सचर जो होते हैं इनकी कंसिस्टेंसी यूनिफॉर्म होती है। इनको पूरे मिक्सचर में से अगर किसी एक पार्ट से भी अगर हम कोई मटेरियल निकालते हैं तो उसमें मिक्सचर के जो भी पार्टिकल्स थे वो दोनों एक बराबर होते हैं। हेटेरोजीनियस मिक्सचर में ये जो कंसिस्टेंसी होती है ये इक्वल नहीं होती, इसलिए इनको सेपरेट किया जाता है होमोजीनियस मिक्सचर में और हेटेरोजीनियस मिक्सचर में। सॉल्यूशन किसे कहते हैं? सॉल्यूशन एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है, दो या दो से अधिक सब्सटेंसेस को मिला के ये बनाया जाता है। जो दो सब्सटेंसेस हैं उसे हम सॉल्यूट कहते हैं या फिर सॉल्वेंट कहते हैं। अगर सॉल्ट वाटर की बात करें तो लिक्विड सॉल्यूशन है, एयर की बात करें तो गैसियस सॉल्यूशन है और एलॉय की बात करें तो ये सॉलिड सॉल्यूशन होता है। सॉल्यूशन के दो कंपोनेंट्स होते हैं, सॉल्यूट और सॉल्वेंट। सॉल्यूट वह चीज होती है जो कि कम मात्रा में होती है, जो घोली जाती है, और सॉल्वेंट वह चीज होती है जिसके अंदर सॉल्यूट को घोला जाता है, यानी सॉल्वेंट की मात्रा अधिक होती है और सॉल्यूट की मात्रा हमेशा कम होती है। सॉल्यूशन जो होते हैं वो स्टेबल मिक्सचर होते हैं। स्टेबल मिक्सचर का अर्थ ये है कि यहाँ पे सॉल्यूट और सॉल्वेंट हमें अलग-अलग नहीं दिखते, ये दोनों पूर्ण रूप से मिक्स हो जाते हैं। जैसे सॉल्ट वाटर सॉल्यूशन, सॉल्ट एक सॉल्यूट है और वाटर जो है वो सॉल्वेंट है। प्रॉपर्टी की बात करते हैं सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है जिसकी यूनिफॉर्म कंसिस्टेंसी होती है। इसके पार्टिकल साइज जो होता है वो 1 नैनोमीटर के बराबर होता है, जिसे हम अपनी आंखों से नहीं देख पाएंगे। सॉल्यूशन जो है वो टिंडल इफेक्ट नहीं शो करते, इनके जो पार्टिकल्स हैं वो स्पार्कल नहीं करते। मिक्सचर दो तरह के होते हैं, heterogeneous mixture, homogeneous mixture. Heterogeneous mixture फिर दो तरह के होते हैं, सस्पेंशन और कोलाइड। होमोजीनियस मिक्सचर को हम सॉल्यूशन भी कहते हैं। एलॉय एक सॉलिड सॉल्यूशन होता है या होमोजीनियस मिक्सचर होता है जिसके अंदर दो या दो से अधिक मेटल या एक मेटल या एक नॉन मेटल मिक्स किया जाता है। इसकी कंसिस्टेंसी भी कांस्टेंट होती है। अगर हम एक अलॉय ब्रास की बात करें तो इसमें जिंक जो है वो 30% है और कॉपर है 70%। इन कंपोनेंट को हम फिजिकल प्रोसेस के द्वारा अलग नहीं कर सकते, इनको हम केमिकल प्रोसेस से ही अलग कर सकते हैं। तो होमोजीनियस मिक्सचर की एक खास बात है कि इसको हम फिजिकल प्रोसेस के थ्रू इवोपोरेशन या फिर फिल्ट्रेशन से अलग नहीं कर सकते। चलिए पहला क्वेश्चन करते हैं, what are properties of solution. तो यहाँ से हम नोट करेंगे प्रॉपर्टी ऑफ सॉल्यूशन में पहली प्रॉपर्टी ये है, दूसरी प्रॉपर्टी ये है, तीसरी ये है और चौथी प्रॉपर्टी ये है। ये चार मेन प्रॉपर्टीज हैं सॉल्यूशन की। सेकंड क्वेश्चन है, why do we keep alloy in category of homogeneous mixture. Alloy को होमोजीनियस मिक्सचर की कैटेगरी में हम क्यों रखते हैं? इसका उत्तर हम यहाँ से लिखेंगे अलॉय यहाँ तक। अगला प्रश्न है, name the solute and solvent in the following solution. Aerated drinks, air, tincture of iodine और लेमनेड, ये सब सॉल्यूशंस हैं, इनका हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट लिखते हैं। यहाँ लिख रखा है थर्ड आंसर सॉल्यूशन ये है सारे, यहाँ सॉल्यूट और सॉल्वेंट लिख रखा है। एरेटेड ड्रिंक का जो सॉल्यूट होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड, सॉल्वेंट होता है वाटर। एयर में जो सॉल्यूट होते हैं वो अदर गैसेस होते हैं, सॉल्वेंट होता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन के अंदर ये सारी गैसेस घुली होती हैं। टिंचर ऑफ आयोडीन का सॉल्यूट है आयोडीन और सॉल्वेंट है अल्कोहल एंड वाटर। लेमनेड में लेमन जूस और शुगर जो होता है वो सॉल्यूट होता है और सॉल्वेंट होता है वाटर। अगला प्रश्न है, can the components of solution be separated by filtration. Components of solution को फिल्ट्रेशन के द्वारा अलग कर सकते हैं, कारण बताइए। हम यहाँ लिखेंगे components of solution can not be separated by filtration because solute particles are very small and pass through the tiny pores of filter paper. Solute particles होते हैं वन नैनोमीटर साइज के, ये वन नैनोमीटर साइज के जो पार्टिकल्स हैं वो फिल्टर पेपर के जो पोर्स होते हैं उन पोर्स के थ्रू नीचे चले जाएंगे, इसलिए हम फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से इनको अलग-अलग नहीं कर सकते। अगला प्रश्न है, why do solutions not show Tyndall effect, explain. तो यहां से लिखेंगे solution do not show Tyndall effect, visibility of path of ray of light as particles do not scatter light. Particles scatter नहीं करते लाइट को क्योंकि पार्टिकल्स का साइज बहुत छोटा होता है, लाइट जो है इनको पार करके चली जाती है और इनसे स्कैटर नहीं होती, इसलिए यह टिंडल इफेक्ट नहीं शो करते। अगला प्रश्न है, what is the difference between homogeneous and heterogeneous mixture. तो हम यहां से लिखेंगे homogeneous mixture have uniform consistency of substances all over the mixture, while the heterogeneous mixture the consistency of various substances is not uniform all over the mixture. तो यहां से लेकर यहां तक हम नोट करेंगे होमोजीनियस मिक्सचर जो होते हैं उनकी कंसिस्टेंसी पूरे मिक्सचर में सेम रहती है, जबकि हेट्रोजीनियस मिक्सचर में उनकी कंसिस्टेंसी पूरे मिक्सचर में सेम नहीं रहती, वो कहीं पे गाढ़े होते हैं और कहीं पे हल्के होते हैं। Thanks for watching, do like, share, comment and subscribe our channel for further learning. Thank you.